दोस्तों, अगर आप अपने डिवाइस में गूगल असिस्टेंट यूज़ करते हैं तो आज आपके लिए मैं एक नई ट्रिक ले यहाँ पे लेके आया हूँ। गूगल का अब नया एक असिस्टेंट यहाँ पे लॉन्च हुआ, वो है Gemini एआई असिस्टेंट, ठीक है। तो इसको आप अपने किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पे एक कंडीशन क्या रहेगी, आपकी डिवाइस की मिनिमम रैम होनी चाहिए चार जी बी और आपका जो एंड्रॉयड वर्जन होना चाहिए एंड्रॉयड ट्वेल्व, इससे नीचे नहीं होना चाहिए। एंड्रॉयड ट्वेल्व से ज़्यादा होगा, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन चल पड़ेगा, लेकिन एंड्रॉयड ट्वेल्व से नीचे नहीं होना चाहिए। तो ये फीचर आप कैसे एक्टिवेट करेंगे अपने किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस में, आज मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो है आपने Gemini असिस्टेंट डाउनलोड कैसे करना है, ठीक है। तो मैंने इसका ऑलरेडी लिंक बना के रखा है जिसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। लेकिन जब आप इस लिंक को ओपन करेंगे, लिंक को ओपन करने के बाद इस तरह का आपका पेज यहाँ पे ओपन होगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आप नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो आपने यहाँ पे जो डेट पर लेनी, जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो आपने डाउनलोड करना है, जैसे कि फरवरी ट्वेंटी वन, ठीक है। बाकी फिफ्टीन, थर्टीन, टेन, एट यहाँ पे दिख रहा है फरवरी ट्वेंटी वन, मतलब लेटेस्ट वर्जन आपने जो भी यहाँ पे आपके डिवाइस में शो करेगा आपने वो वर्जन डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड करने के बाद हम बैक आते हैं। चलिए हम बैक आ गए। बैक आने के बाद हम होम स्क्रीन में लॉन्ग प्रेस करेंगे ना, जैसे मैं लॉन्ग प्रेस करूंगा तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। डाउनलोड करने के बाद, इंस्टॉल करने के बाद ट्राई Gemini, ठीक है। तो यहाँ पे ट्राई Gemini जैसे कि ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ पे हम ट्राई नाउ कर देते हैं, ठीक है। ट्राई नाउ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आएगा, जैसे कि आप यहाँ देखते हैं गेट स्टार्टेड। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मोर पे क्लिक करेंगे, फिर एग्री पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एग्री पे क्लिक करने के बाद ये आपके डिवाइस में एक्टिवेट हो जाएगा। चलिए अब हम होम स्क्रीन को लॉन्ग प्रेस करते हैं। अगर आपके डिवाइस में ये एक्टिवेट नहीं हो रहा है वो मैं इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे कीबोर्ड का ऑप्शन दिख रहा है, आपका माइक का दिख रहा है, कैमरे का दिख रहा है और आपको सेंड करने का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है। मतलब कि आपके डिवाइस में Gemini यहाँ पे एआई यहाँ पे लॉन्च हो चुका है, एक्टिवेट हो चुका है। अगर आपके डिवाइस में नहीं हो रहा एक्टिवेट, आपने सेटिंग में जाना है। यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे को स्क्रॉल करेंगे ना, स्क्रॉल करने के बाद आपने एक सेटिंग यहाँ पे ढूंढनी है, वो कौन सी, ठीक है, जनरल मैनेजमेंट। यहाँ पे चले गए। यहाँ पे जाने के बाद नीचे को स्क्रॉल करेंगे ना, आप नेविगेशन बार का ऑप्शन दिखता है, नेविगेशन बार में जाएंगे, फिर लास्ट में आपको डिफॉल्ट डिजिटल असिस्टेंट यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे आपने गूगल सेलेक्ट कर लेना है, या फिर आपका नन रहता है, या फिर बिक्सबी रहता है, या फिर कुछ भी रहता है, तो आपने इसे गूगल सेलेक्ट कर लेना है ईजिली। इस तरह से गूगल सेलेक्ट करने के बाद आपने जो है अपने यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपका यहाँ पे Gemini जो है एक्टिवेट हो जाएगा। बाकी आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।